कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया के अवसर पर भगवान चित्रगुप्त पूजा का आयोजन किया गया। इस अवसर पर सामूहिक कलम दवात पूजा किया गया। अखिल भारतीय कायस्थ महासभा के द्वारा आयोजित भगवान चित्रगुप्त पूजा, हवन व भंडारा का आयोजन हुआ, जिसके सैकड़ों लोगों ने सामूहिक कलम दवात का पूजन किया। देहरादून के राजपुर रोड स्थित साईं मंदिर में भगवान चित्रगुप्त जी की प्रतिमा के सम्मुख चित्रगुप्त पूजा में आए लोगों को संबोधित करते हुए अखिल भारतीय कायस्थ महासभा के प्रदेश अध्यक्ष संजय श्रीवास्तव ने सबका धन्यवाद दिया और भगवान चित्रगुप्त के विषय में और कलम दवात पूजा का महत्व बताया। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सिलक्यारा में चल रहे रेस्क्यू ऑपरेशन पर नजरें पैनी किए हुए हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आज कमिश्नर गढ़वाल, आईजी गढ़वाल एवं राहत एवं बचाव में लगी एजेंसियों से सिलक्यारा में चल रहे रेस्क्यू ऑपरेशन तथा टनल में फंसे श्रमिकों की कुशलक्षेम की हर पल की अपडेट ली। उधम सिंह नगर के गदरपुर में एक सर्राफा व्यापारी की दबंगई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें सराफा व्यापारी मामूली सी बात को लेकर एक दुकान स्वामी के साथ गाली गलौच और मारपीट करते हुए दिखाई दे रहा है, जिसके बाद पीड़ित दुकान स्वामी ने पुलिस को तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की। वहीं पुलिस ने पीड़ित की तहरीर पर सराफा व्यापारी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए मामले की जांच शुरू कर दी है। आप भी देखिए कि किस तरह से सराफा व्यापारी ने दुकान स्वामी के साथ मारपीट की।
ये गदरपुर क्षेत्र में मुख्य मार्केट पर कूड़े को डालने से लेकर के दो लोगों पर आपस में जो है गाली गलौज हुई है। तो जो फुटेज है वो फुटेज के आधार पर हमने उसको चेक किया तो एक व्यक्ति जो है दूसरे लोग को जो है गाली भी कर रहा है और उसके साथ जो है हाथापाई की, की कोशिश कर रहा है और किया भी है उसने। इसी संबंध में तहरीर आई थाना गदरपुर में और तहरीर के आधार पर तीन सौ तिहाई पाँच सौ चार पाँच सौ छः में जो है अभियोग पंजीकृत कर दिया गया है। जो विवेचक को निर्देश दिए गए हैं कि सीसीटीवी फुटेजों का भी और जो है अवलोकन करें और जो है उसी के आधार पर जो भी गवाह आदि होती हैं तो उसके अनुसार जो है आगे की कार्रवाई करना सुनिश्चित करेंगे।
सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है। ऐसे में बदलते मौसम के साथ लोगों को स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। हवा में धूल के कण नमी के साथ मिलकर वायु प्रदूषण का कारण बन रहे हैं, जिससे लोगों को सांस की समस्या भी झेलनी पड़ रही है। दून अस्पताल की एमएस डॉक्टर अनुराग अग्रवाल ने लोगों से बदलते मौसम के साथ अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखने की अपील की है।
तो मेरी सभी से अपील है कि अपना बहुत ध्यान रखें। ऐसे में ठंडे, ठंड से बचना है तो गर्म कपड़े पहन कर रहें। ठंड में लोग पानी भी कम पीते हैं तो पानी का एक हाइड्रेशन की कमी हो जाती है, तो पानी भी प्रचुर मात्रा में लेते रहें। हल्का खाना लें और फलों का उचित उपयोग करें। इसके अलावा सभी से मेरी अपील है कि दिवाली और बुग्याल I think एक त्यौहार है जो आने वाला है तो इन सब में हम लोग पटाखे और आतिशबाजी भी करते हैं। तो इसको अगर हम मेरी अपील माने तो आप लोग कम्युनिटी लेवल पर करिए। इंडिविजुअल में हम बहुत ज़्यादा पटाखे फूँक देते हैं और वो सब धुआँ ही बनता है। आप अगर एक कम्युनिटी के तौर पर करेंगे तो काफ़ी कम पटाखों में हम बहुत ज़्यादा एंजॉय कर सकते हैं। तो वो सब भी एक प्रदूषण का छोटा सा कारण उस टाइम पर कुछ समय के लिए बन जाता है, तो इन सब भी हमें ध्यान रखने की बहुत ज़रूरत है।
पूर्व कैबिनेट मंत्री प्रसाद नैथानी ने आज कांग्रेस भवन में प्रेस वार्ता करते हुए सिलक्यारा टनल घटनाक्रम पर सरकार पर तीखा हमला किया। गौरतलब है कि कांग्रेस अध्यक्ष करण माहरा ने सिलक्यारा टनल घटना के लिए मंत्री प्रसाद नैथानी को ग्राउंड जीरो पर जाकर निरीक्षण करने की जिम्मेदारी सौंपी थी। उत्तरकाशी सिलक्यारा टनल का स्थलीय निरीक्षण करने के बाद देहरादून पहुँचे मंत्री प्रसाद ने प्रेस वार्ता के दौरान कहा कि 40 जिंदगियाँ आज टनल में कैद हैं। जिस कंपनी ने काम लिया है उसने एक नव युवा कंपनी को काम दिया है। उस कंपनी के पास वह ज़रूरी काम का सामान ही नहीं है जिसके साथ है। मंत्री प्रसाद ने कहा कि चौथी बार इस तरह की घटना हुई है।
कांग्रेस की तरफ से हमारी मांग ये है कि राष्ट्रपति जी से हम निवेदन करते हैं कि इस सुरंग की उच्च स्तरीय जांच की जाए, जो वहाँ पर जिस तरीके से काम हो रहा है उसकी गुणवत्ता की उच्च स्तरीय जांच की जाए और भविष्य में ऐसी बात ना हो। जियोलॉजिकल जो रिपोर्ट आई है उसकी पूरी जांच की जाए ताकि वहाँ पर जिस तरीके से जो लोग दब गए हैं, और ये चौथी बार हुआ है, ऐसा भी नहीं है, ये चौथी बार हुआ है, धीरे धीरे होता गया और लास्ट में वो पूरा बल्क में नीचे आया है मलबा, तो उस रूप में वहाँ पर ये बातें आई हैं। मेरा अनुरोध ये है कि वहाँ पर मुख्यमंत्री जी तो गए, अच्छी बात है, उनकी सिंसेरिटी होनी चाहिए, लेकिन आज तक उस ज़िले का प्रभारी मंत्री वहाँ नहीं पहुँचे, आज तक वहाँ पे आपदा प्रबंधन मंत्री नहीं पहुँचे, तो खुद उनको वहाँ पे मॉनिटरिंग करनी चाहिए थी और ये देखना चाहिए था कि किस चीज़ की कमी है।
मंगलौर विधायक हाजी सरवत करीम अंसारी की मृत्यु के बाद विधानसभा में उपचुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो चुकी है, जहां एक ओर तमाम पार्टियाँ पूरी तरह से चुनाव की तैयारी में जुट चुकी है, वहीं भारतीय जनता पार्टी ने मंगलौर सीट को जीतने का लक्ष्य मानकर पूरी ताकत से संभावित प्रत्याशियों को चुनाव की तैयारी में जुट जाने को कह चुकी हैं। जहां एक ओर उपचुनाव के टिकट को लेकर पूर्व कैबिनेट मंत्री स्वामी यतीश्वरानंद का नाम सामने आ रहा है, तो वहीं हाल में ही विधानसभा का चुनाव लड़ चुके दिनेश पवार के साथ पूर्व जिला पंचायत सदस्य रह चुके अनीस गौड़ और पिछले 25 सालों से मंगलौर की राजनीति करने वाले भाजपा के वरिष्ठ नेता सुशील राठी भी सभी दावेदारों में आगे नजर आ रहे हैं।
माननीय यहाँ के विधायक थे उनका उनका निधन हो गया है जिस वजह से सीट खाली हुई है। तो पहले तो मैं उनको अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ हाजी सरबत करीम अंसारी जी जो माननीय विधायक रहे हैं। और एक संवैधानिक प्रक्रिया है, चुनाव छः माह के अंदर होना है। तो सभी पार्टियाँ अपने इसमें लगी हुई हैं कि भाई हम इस सीट को जीतें और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी इस सीट को जीतने जा रही है। लोगों का विश्वास है, केंद्र की मोदी सरकार, राज्य की धामी सरकार समान वर्ग, समान रूप से समान वर्ग के लिए कार्य कर रही है, हर वर्ग के लिए कार्य कर रही है। तो ये जीत का आधार है और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की झोली में सीट इस बार जरूर जाएगी।